कहानियों का शौक तो आपको बहुत है और मुझे भी सुनाने का बहुत शौक है, लेकिन आज की ये कहानी एक सच्ची घटना से जुड़ी हुई है और इस कहानी को सुनना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये हमारी व्हाट्सएप पॉलिसी से रिलेटेड है। तो चलिए पहले कहानी सुनाती हूँ और फिर हम पहुँचते हैं आज के महत्वपूर्ण मुद्दे पर कि आज हमारा टॉपिक क्या है। ये कहानी विदेश की है। 2008 में 2008 में जब व्हाट्सएप सबसे पहले वर्ल्ड में आया तब की बात है। एक दिन एक महिला जो अपने घर में थी उनको एक किडनैपर का कॉल आया और उस किडनैपर ने बोला कि मैंने आपकी बेटी को किडनैप कर लिया, बदले में चाहिए मुझे वन मिलियन डॉलर जो कि सिर्फ आप दस मिनट में मुझे ट्रांसफ़र करेंगी। लेडी को यह मजाक लगा, उसने उसको बिल्कुल बिलीव नहीं किया और उसने उसका फ़ोन रखकर अपनी डॉटर को फ़ोन किया। अजीब बात है, डॉटर ने फ़ोन नहीं पिक किया। कई बार कॉल करने पर भी डॉटर ने फ़ोन नहीं पिक किया। वो थोड़ा घबराई। थोड़ी देर बाद किडनैपर का दोबारा कॉल आया। उन्होंने क्या मैडम बिलीव नहीं हुआ आपको, आपकी डॉटर हमारे कब्जे में है और मैं आपके बारे में सब कुछ जानता हूँ। ये कि आपने अभी कौन से कलर की ड्रेस पहनी है, जैसे मैं बता सकता हूँ कि आपने एक ब्लू कलर की ड्रेस पहनी है। दूसरी बात, आपके हॉल में एक बहुत ही महँगी पेंटिंग लगी हुई है जो करीबन दस हज़ार डॉलर की है। इतना ही नहीं, मुझे तो ये भी मालूम है कि कल आप शॉपिंग पे गई थी, कहाँ गई थी और आपने कितने रुपए खर्च किए। आप एक मॉल गई थी, वहाँ आपने बीस हज़ार डॉलर खर्च किए हैं। और अब मैं आपको बता दूँ कि आप 911 पे कॉल ना करें जो कि पुलिस का नंबर है। अच्छा होगा आप मुझे 10 मिनट के अंदर अंदर दस हज़ार वन मिलियन डॉलर जो है वो ट्रांसफ़र कर दें, तभी आप अपनी बेटी को ज़िंदा देख पाएंगी, वरना आपकी बेटी का ये आखिरी दिन होगा। इस बात के बारे में उस लेडी ने बहुत सोचा, वो बहुत बुरी तरह घबरा चुकी थी। अब जब उसने अपनी डॉटर को कई बार कॉल लगाया तो उसकी डॉटर का फ़ोन बंद हो चुका था। कितनी अजीब बात है, सिर्फ 10 मिनट में उस आदमी ने उस लेडी से वन मिलियन डॉलर ट्रांसफ़र करा लिए और वो उन पैसों को लेके चपत हो गया। और आप बिलीव नहीं करेंगे, उसकी बेटी किडनैप ही नहीं हुई थी। तो इस ट्रू इंसिडेंट से जो इन्फॉर्मेशन हमें मिलती हैं वो है जुड़ी हुई हमारी व्हाट्सएप की पॉलिसी से। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और ये जानें कि व्हाट्सएप जब आप अपने मोबाइल पे इंस्टॉल करते हैं तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हम शेयर कर देते हैं और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो व्हाट्सएप के थ्रू लोग हमारे बारे में जान सकते हैं। ये तो है कि क्या जान सकते थे, और अब जो ये नई रूल लागू हुई है या पॉलिसी लागू हुई है, जैसे एट फरवरी तक का टाइम दिया गया था बट अब थोड़ी एक्सटेंशन मिली हुई है और जो लोग भी व्हाट्सएप अपनी मोबाइल में रखना चाहते हैं उनको इस पॉलिसी को मानना पड़ेगा। तो उसके बारे में पहले बात करते हैं। सबसे पहले ये बता देती हूँ मैं आपको कि जब आप व्हाट्सएप इंस्टॉल करते हैं, जब भी आपने कभी नया कोई मोबाइल लिया होगा और आपने उसमें व्हाट्सएप इंस्टॉल करने की कोशिश की होगी तो आपको कुछ आ, इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशंस आती हैं जहाँ पर आपको अलाउ का ऑप्शन या डिनाई का ऑप्शन आता है, जो आपको ऑन करना पड़ता है। वो कौन सी चीज़ें हैं जो आप अलाउ करते हैं वो पहले मैं आपको बता देती हूँ। जैसे ही जैसे ही आप व्हाट्सएप को इंस्टॉल करने लगते हैं, आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के मॉडल के बारे में व्हाट्सएप को इन्फॉर्मेशन चली जाती है। आपका कौन सा ओएस है, एंड्रॉयड है या आईओएस मोबाइल है, वो इन्फॉर्मेशन चली जाती है। फिर आपका बैटरी की क्या लेवल है, बैटरी आपकी फुल्ली चार्ज है, हाफ पार्शियली चार्ज है, वो इन्फॉर्मेशन चली जाती है। सिग्नल कितना स्ट्रेंथ है आपका, वाईफाई या मोबाइल डेटा किस लेवल पे काम कर रहा है, वो इन्फॉर्मेशन भी व्हाट्सएप को मिल जाती है। इसके अलावा आप व्हाट्सएप पे यूजेस, कितना डेटा यूज़ करते हैं वो इन्फॉर्मेशन, आपका स्टेटस, आपकी प्रोफाइल पिक्चर, आपकी डीपी और आपने जो लास्ट सीन मैसेजेस किए हुए हैं वो सारी information along with your IP address, आपके मोबाइल का जो आईपी एड्रेस है वो, और साथ ही साथ आपकी जीपीएस यानी आपका लोकेशन अभी क्या है वो भी इंफॉर्मेशन चला जाता है। कुछ लोग ऐसा भी कह सकते हैं कि लोकेशन तो हम ऑफ भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं आप, उसके बावजूद भी आपकी आईपी एड्रेस से व्हाट्सअप आपको लोकेट कर सकती है जनरलाइज वे में। आपको पता है उस किडनैपर ने क्या किया था? उस किडनैपर ने यूज़ किया उस लेडी का जीपीएस, जिससे उसे ये पता चला कि कल वो शॉपिंग पर कहाँ गई थी। उसने देखा उस लेडी का प्रोफाइल पिक्चर जिसमें उसने ब्लू ड्रेस पहनी थी और उसने मॉर्निंग में ही उसको अपडेट किया था, जिससे उसे ये पता चल गया कि आज उसने कौन सी ड्रेस पहन रखी है। उसने उसके पीछे के काफ़ी दिनों के स्टेटस को लगातार विजिट किया था, उसे रीड किया था, जिससे उसे ये पता चल चुका था कि वो लेडी जो है वो बहुत रिच है और साथ ही साथ उसके हॉल में एक पेंटिंग है जहाँ के पिक्चर उसने अपडेट की थी। उस पेंटिंग को उसने गूगल से चेक किया और उसकी कॉस्ट उसको वहीं से पता चली थी। यानी ना तो उसकी बेटी कभी किडनैप हुई, और सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि उसकी बेटी का फ़ोन भी उसके, उस हैकर के पास था और उसने उस बेटी के फ़ोन के जीपीएस से ये पता लगा लिया कि उसका सिग्नल है वीक और उसके मोबाइल पर सिर्फ वन परसेंट बैटरी है, जिसके बाद वो फ़ोन नहीं उठा सकती थी। अगर उसने फ़ोन उठाया तो भी उसका फ़ोन क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। इतनी सारी इनसिक्योरिटी के बाद भी हम व्हाट्सएप यूज़ करते हैं। You know why? क्योंकि हमारे पास कुछ अच्छे फीचर्स भी हैं व्हाट्सएप के, जो मैं आपको अब बताती हूँ। व्हाट्सएप आपको अलाउ करता है end to end encrypted message का। एक मैसेज आप देखेंगे जब भी आप व्हाट्सएप खोलेंगे आपको ऊपर दिखेगा end to end encrypted message. इसका मतलब है आप जब भी किसी को कोई टेक्स्ट भेजते हैं, मैसेज भेजते हैं, कोई लिंक भेजते हैं, कोई ऑडियो या वीडियो भेजते हैं, जब वो किसी इंसान को डिलीवर हो जाती है उसके बाद वो अपने आप ही डिलीट हो जाती है। बट अगर वो डिलीवर ना हुई हो, इन that case भी वो थर्टी डेज तक ही वहाँ सर्वर पर रहती है, बाद में वो खुद ब खुद डिलीट हो जाती है, यानी उसके लीक होने के कोई भी चांसेस नहीं होते। साथ ही साथ व्हाट्सएप पर आपको काफ़ी सारी ऐसी फैसिलिटीज़ मिलती है, जैसे आप ग्रुप कॉल कर सकते हैं, साथ ही साथ आप उस पर काफ़ी चीज़ें शेयर कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। वो काफ़ी फ्री सर्विस है, उसके कॉस्टिंग भी बहुत कम आती है हमें, और वो 256 ग्रुप कॉल मतलब ग्रुप क्रिएट कर सकता है। इन सारी फैसिलिटीज़ को तो हमने ध्यान में रखा था, मगर मज़ेदार बात यह है कि फेसबुक ने अब इसे व्हाट्सएप को क्या कर लिया, खरीद लिया है। इससे पहले फेसबुक ने इंस्टाग्राम को भी खरीद लिया था तो अब फेसबुक के मालिक जो हैं वो हमारे व्हाट्सएप के भी मालिक हो चुके हैं। तो इससे हमारी इसकी प्राइवेसी पॉलिसी में आ गया है फ़र्क। वो उनकी सिर्फ़ ये इच्छा है कि ये फेसबुक पे जो भी बातें हम व्हाट्सएप पे करते हैं, जैसे आप कभी किसी को लिंक शेयर करते हैं तो वो कोई शॉपिंग लिंक हो सकती है, जैसे आप कोई पर्सनल बिहेवियर मैसेजेस करते हैं जिसमें आप या तो डिस्टर्ब हैं या आपको कोई साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है या आपकी कोई हेल्थ इश्यूज़ हैं, आपने कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन अगर शेयर की, इसके अलावा आपने कोई अगर पॉलिटिकल इन्फॉर्मेशन शेयर की तो उसको देखते हुए वो कुछ एड्स को आपको फेसबुक में चलाएँगे जिससे उनको मुनाफा होगा। पर इसका नुकसान ये है कि आपको तो पता ही है फेसबुक बिल्कुल सिक्योर नहीं है। तो अगर फेसबुक सिक्योर नहीं है और अगर इस तरह की बात व्हाट्सएप के साथ भी हुई तो व्हाट्सएप भी क्या हो जाएगा? इनसिक्योर। इस बात को ध्यान में रखते हुए इंडिया की बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज जैसे टाटा और बहुत सारी सेंट्रलाइज गवर्नमेंट कंपनीज जैसे कि एसबीआई ने भी व्हाट्सएप को बैन कर दिया है, या व्हाट्सएप पर कोई भी कंपनी या कंपनी रिलेटेड मैसेजेस को भेजने के लिए उन्होंने गाइडलाइंस भेज दिए हैं, एडवाइजरी लागू कर दी है, तो वो अब नहीं शेयर कर सकते हैं। बट हम जो एक नॉर्मल लोग हैं, हमारे हमें क्या करना चाहिए? क्या हमें व्हाट्सअप रखना चाहिए? क्या हमें व्हाट्सअप को हटा देना चाहिए? अगर व्हाट्सअप हटा देते हैं तो क्या यूज़ करेंगे? और अगर हम व्हाट्सअप फिर भी रखते हैं तो हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? चलिए अब ये डिस्कस करते हैं। सबसे अच्छी बात तो ये कि मैं आपको बिल्कुल नहीं कहूँगी कि आप व्हाट्सअप को हटा दें, क्योंकि ये कोई सोल्यूशन नहीं है। और जहाँ तक रह गई आपकी प्राइवेसी फीचर्स को शेयर होने वाली बात, तो वो तो वैसे भी फेसबुक और इंस्टाग्राम से हो सकती हैं, जो भी आपके मोबाइल में होती हैं। तो अगर आप कुछ चीज़ों को ध्यान में रखकर व्हाट्सअप को यूज़ करें, जैसे कि आपको पता है इंडिया में थर्टीन ईयर्स से छोटे बच्चों को व्हाट्सअप यूज़ करना इलीगल माना जाता है, उसके बावजूद यहाँ छोटे बच्चे धड़ल्ले से व्हाट्सअप यूज़ करते हैं। तो पहले तो उन पे आईज़ रखिए अगर वो यूज़ करते हैं। हमेशा डीपी चेंज करना, प्रोफाइल पिक्चर्स बदलते रहना, व्हाट्सअप को अपडेट करते रहना, स्टेटस डालना, इन्फॉर्मेशंस को बहुत फ्रीक्वेंटली शेयर करना, और स्पेशल चीज़, एक ही मैसेज को मल्टीपल टाइम अगर आपने शेयर किया तो व्हाट्सअप आपको किसी भी समय बैन कर सकती है। ये भी उनकी न्यू पॉलिसी में ऐड हो रहा है। उन्होंने पहले तो ये प्रॉमिस किया है कि थर्ड पार्टी को वो ज्वाइन नहीं कराएँगे, थर्ड पार्टी को ऐड देने की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने कहा वो अपनी पॉलिसी कभी भी बदल सकते हैं। तो अगर वो ऐसा करते भी है तो हम उन, हम इसमें कुछ भी नहीं कर पाएँगे, हमें व्हाट्सअप फिर भी यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि हमारे लिए ये सबसे आसान और अच्छा तरीका है। बट अब हमारे पास दो और अदर ऑप्शंस हैं जो हैं टेलीग्राम और सिग्नल। तो इनको भी थोड़ा सा देख लीजिए कि अगर आप टेलीग्राम और सिग्नल व्हाट्सएप की जगह पर यूज़ करते हैं तो आपको इसका फ़ायदा होगा या नहीं। पहले तो व्हाट्सएप आप यूज़ कर सकते हैं, कुछ चीज़ों का बस ध्यान रखें। ऐसी कोई भी बात, ऐसी कोई भी बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ या अपनी बहुत पर्सनल चीज़ों को वहाँ शेयर ना करें। ये पहले भी सेफ़ नहीं था, आज भी सेफ़ नहीं है। अब अगर आप टेलीग्राम यूज़ करते हो तो उसमें तीन चार आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलती हैं, जैसे आप बिना फ़ोन नंबर के भी वहाँ काम कर सकते हैं, वहाँ पर हम यूज़र I D use कर सकते हैं, किसी को आपको फ़ोन नंबर देने की ज़रूरत नहीं है जैसे कि व्हाट्सएप में देना पड़ता है। सेकेंडली, हम यहाँ सिर्फ 256 लोगों को एक ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं, जबकि टेलीग्राम में दो लाख से ज़्यादा लोगों को जोड़ा जा सकता है। तीसरी बात, टेलीग्राम में आप अपना चैनल भी क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि यूट्यूब पे होता है, और उससे भी अपनी इन्फॉर्मेशन को लोगों तक पहुँचा सकते हैं। अगली बात, जितना कंप्रेस्ड पिक्चर प्रोफ़ाइल ये व्हाट्सएप पे यूज़ होती है, उतना टेलीग्राम पे नहीं होती तो उसकी पिक्चर क्वालिटी भी व्हाट्सएप से काफ़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और एक आखिरी बात कि जो डेटा यूज़ करते हैं व्हाट्सएप पे हम, वो मैक्सिमम हंड्रेड एमबी होता है, जबकि टेलीग्राम पे आप टू जी तक का डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। तो ये तो है टेलीग्राम की बात, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप के साथ बने रहना चाहते हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब एक और चीज़ है सिग्नल, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। वो एक लोकल डिवाइस, लोकल सर्विस है, जिसमें भी बिल्कुल व्हाट्सएप की सारी फीचर्स हैं। उनके जो ओनर हैं उन्होंने ट्वीट किया है कि वो किसी भी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन को कहीं भी आपकी पास ऑन नहीं होने देंगे और आपका नुकसान नहीं होगा। तो लोग उनको ट्रस्ट करके सिग्नल को ज्वाइन करने की बात सोच रहे हैं। But this is all up to you. मेरा सजेशन ये है कि बिल्कुल आप व्हाट्सएप यूज़ करें। इसके प्राइवेसी फीचर के बावजूद आपको चीज़ों का ध्यान रखकर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अपना ख्याल रखें और अपनी बहुत ही प्राइवेट और पर्सनल इन्फॉर्मेशन को लोगों तक ना पहुंचाएं। चाहे इसकी पॉलिसीज़ में जो भी डिफरेंसेस आए, आपका नुकसान कभी नहीं होगा। तो उम्मीद है आज आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर आप मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और मैंने डिजिटल एडिक्शंस पर और इसके अलावा सेक्स एजुकेशंस पर भी मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए जो प्लीज़ मेरे चैनल पर है, मैं उसकी लिंक भी डाल दूंगी इसके डिस्क्रिप्शन में, वो ज़रूर देखिएगा। टिल then अपना ध्यान रखें। Bye bye, good night.